सो हेलो बच्चा लोग, welcome back to the channel. बच्चा आपके पास 90 दिन हैं और अगर आप अभी भी अपने जीवन में जाग रहे हैं या फिर अगर आप हमारा फोर मंथ प्लानर भी फॉलो कर रहे हैं, आप हमारे टास्क को भी फॉलो कर रहे हैं, यहाँ पे एक एक शब्द को ध्यान से सुनिएगा। बारह क्वेरीज के ऊपर यहाँ पे बातचीत करी जाएगी और आपको यहाँ पे फिर से नब्बे दिनों के लिए आपको एग्जैक्टली क्या चीज फॉलो करना चाहिए, कैसे करना चाहिए ताकि आपका सपना पूरा हो सके, जनवरी अटेम्प्ट में आप हिट कर सके। एक एक बात को यहाँ पे ध्यान से बच्चा यहाँ पे सुनिएगा। एंड पॉसिबल है, खासकर फिजिक्स में अगर आप अभी भी जाग रहे हो ना, this is one of the only platforms जहां से आप सच में नब्बे दिनों में भी फिजिक्स में अस्सी के ऊपर मार्क्स ला सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले जो बच्चे हमारा ऑलरेडी गिवन टास्क को फॉलो कर रहे हैं, एक बारी अपडेट दो नीचे कमेंट सेक्शन में, हर बच्चे को देना है यहाँ पे। एंड ऑफ कोर्स वीडियो को है ना लाइक भी मार दिया करना, कमेंट करके अपना अपडेट दीजिए। एंड सेशन के खत्म होने के बाद अगर इसमें कोई सवाल का जवाब आपको नहीं मिलता है तो आप नीचे कमेंट में अपने नए सवाल को भी डाल दीजिएगा। ठीक बात है जनाब, आपको क्यों फिजिक्स में अस्सी से हंड्रेड मार्क्स टारगेट करना चाहिए? मिनिमम अस्सी और सौ में सौ तो बहुत से बच्चों के आते हैं, यहां से आपके भी आने चाहिए। और ये क्यों जरूरी है? क्योंकि आप जब इस सब्जेक्ट में आपको यहां पे सब कुछ बहुत स्ट्रक्चर में समझा दिया जाएगा, आपको यहां पे रिसोर्स भी दे दिया जाएगा, बच्चे फॉलो भी कर रहे हैं, जब आप उसको फॉलो करेंगे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आपका मोटिवेशन लेवल बढ़ेगा और आप फिर दूसरे सब्जेक्ट में भी और मोटिवेटेड फील करेंगे उसको भी अच्छा करने के लिए। तो ये सब्जेक्ट में आपको अच्छा करना बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि ये पॉसिबल है, कम समय में यहीं पे आपको पॉसिबल है, राइट। ये मत सोचिएगा कि सर हम तो एवरेज स्टूडेंट हैं। आप आग घुमा के देख लो, मैक्सिमम जितने भी सक्सेसफुल लोग सब है ना, सब के सब आपको एवरेज होते हैं, लेकिन वो लोग एक्सट्रीम हार्ड वर्किंग होते हैं, कंसिस्टेंट होते हैं, फोकस्ड होते हैं। More than ninety percent of the IITians, top NITians, सारे के सारे आपको एवरेज बच्चे ही होते हैं, सब के सब, लेकिन हार्ड वर्किंग थे अपने अपने टाइम पे, चाहे वो आखिरी के चार महीने में, छह महीने में उन्होंने अपना जी जान लगा दिया हो, उन्होंने एग्रेसिव सॉल्विंग करी हो। तो सबसे पहले अपने आप में सेल्फ बिलीव रखना है कि भैया हमसे हो सकता है। आपके यहां पे कम से कम बारह सवाल है। इन नौ दिनों में आप लोगों ने बहुत सारे प्रश्न मुझसे पूछे हैं, जिसमें से fifth and sixth are very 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 important. इनको तो ध्यान से सुनना बच्चा यहाँ पे, ठीक बात है। चलिए एक एक करके हम लोग यहाँ पे आपके सारे सवाल का जवाब देते हैं। आज भी कुछ बच्चे मेरे से पूछते हैं कि सर क्या ये X Y Z topic physics के सिलेबस में है? बच्चा हमने आपको ऑलरेडी ही इस टैबुलर फॉर्मेट में सिलेबस आपका दे दिया है कि क्या आप छोड़ सकते हैं, क्या आपका सिलेबस में है, क्या आपका सिलेबस में नहीं है। अगर आपको ये फॉन्ट छोटा लग रहा है, हम आपको एंड में इसका एक पीडीएफ भी दे देंगे, ध्यान से अंत तक बने रहना। चाहो तो वीडियो को पॉज करके एक बार इसको गो थ्रू कर लो, है ना। इसको अभी हम दोबारा से रिपीट नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपको समझा रहे हैं कि सिलेबस का पता करो। अब किसी से नहीं पूछो कि भैया ये हमको सिलेबस में है कि नहीं है।
ठीक बात है सर। कौन कौन से चैप्टर सर मस्ट रीड है एनसीईआरटी से, हमने आपको इसका प्रॉपर एनालिसिस करके समझा दिया है कि भैया ये 10 चैप्टर तो आपको एनसीईआरटी से रीड कर लेना चाहिए और इनके सॉल्ड एग्जाम्पल्स भी एनसीईआरटी से एक बारी गो थ्रू कर लेना। ये सारे चेकलिस्ट है, चेक पॉइंट्स है, आपके चेक पॉइंट्स में होने चाहिए कि सर ने ये, ये काम दिया है, हमें कर लेना है। कर लिया है तो नीचे कमेंट करके बता सकते हो, नहीं किया है तो इनको ध्यान में रखो, नोट डाउन करके रखो। ठीक बात है sir. Sir learning from solving, बहुत से बच्चों के मन में सवाल होता है, एंड 90 डेज अगर कोई बच्चा हमारा 4 मंथ प्लानर को नहीं फॉलो कर पाया था, 90 डेज के लिए भी आपके लिए क्या ऑप्टिमाइज्ड प्लानर होना चाहिए आपको वो भी दिया जाएगा, राइट। इस वीडियो को हल्के में मत लेना, राइट, आपको अच्छे से यहाँ पे सब समझाया जाएगा। लर्निंग फ्रॉम सॉल्विंग, क्या सिर्फ प्रॉब्लम सॉल्विंग करके भी हम बहुत कुछ लर्न कर सकते हैं? 70 टू 80% आपकी जो लर्निंग होती है ना जनाब, वो आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग से ही होती है। तो ये बार बार थ्योरी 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 पढ़ना जो आप गलती डेढ़ साल से करते आ रहे हो, उसको करना बंद कर दीजिए। यस, आप बहुत क्विकली कॉन्सेप्ट को गो थ्रू करके अपना मैक्सिमम टाइम सॉल्विंग के थ्रू लर्न कर सकते हैं कि भैया कॉन्सेप्ट का एप्लीकेशन क्या है यहाँ पे। ठीक है, तो घबराइए मत, प्रॉब्लम सॉल्विंग कीजिए। अधिकतर बच्चे फिजिक्स में यहीं से प्रॉब्लम सॉल्विंग कर रहे होते हैं। किस प्रकार से बच्चे इवन कमेंट सेक्शन में जाके एक एक सवाल का अपना एनालिसिस भी वो लिख के आते हैं, ताकि उनको फिर रिवीजन में वो चीज हेल्प करती है। How many questions I should solve per day, हम यहाँ पे सिर्फ आपको फिजिक्स के लिए बता रहे हैं, कम से कम 70 क्वेश्चन फिजिक्स में अब से आपको करना ही करना चाहिए। बहुत से बच्चे 100 सवाल भी कर रहे हैं और ये सिर्फ बोलने वाली बात नहीं, बच्चे कर रहे हैं। तो आप देखो कि आप कितना कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो, right. And when I say 70 questions minimum, तो भैया ये आपको बेसिकली प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की यहाँ पे डेटा हम दे रहे हैं। 70 क्वेश्चन आपको पर डे फिजिक्स में करना ही करना चाहिए, ठीक है। अच्छा, right way to practice questions, very very important. हम आपको यहाँ पे है ना पहले तो कुछ पॉइंट समझा देते हैं, फिर हम आपको यहाँ पे डेमो से दिखाते हैं। If your practice is almost null, मान लीजिए कि आपकी problem solving ability skills almost zero है, तो सबसे पहले आपको 30 से 40 सवाल का डिस्कशन सॉल्यूशंस किसी को सॉल्व करते हुए देखना चाहिए, ताकि एंड किसी को से मतलब है किसी आ, एक एक्सपीरियंस एजुकेटर से, जो बच्चे यहां से फॉलो कर रहे हैं, ऑफकोर्स आप हमारा ही फॉलो कर रहे होंगे, हमारे ही डिस्कशंस को देख रहे होंगे, जिससे आपको पता चले कि भैया अगर इस चैप्टर में 50 फॉर्मूले हैं, 50 कॉन्सेप्ट है, तो उनको अप्लाई कैसे करते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग में। ये नहीं कि डायरेक्टली कूद गए हैं सवाल को सॉल्व करने के लिए, ऐसा नहीं करना है। Then redo them on your own. 30 से 40 सवाल के, आ, के डिस्कशन को आप देखो, फिर उसको आप रीडू करो खुद से पेन पेपर पे, उसके बाद आप अदर क्वेश्चंस को सॉल्व करो। फॉर एग्जाम्पल यहां पे जो सजेशन हमने आपको पहले भी दिया था, फिर से दे रहा हूं, डायरेक्टली सी आवर, ये उनके लिए है जिनका प्रॉब्लम सॉल्विंग ऑलमोस्ट जीरो है एंड जिनको अभी भी मन में डिजायर है कि मुझे 80 के ऊपर नंबर लाना है फिजिक्स में। डायरेक्टली 2020 का और 2022 का हमारा सॉल्विंग सेशंस को देखो, राइट।
लर्निंग मोड में, ऐसा कि नहीं कि पॉपकॉर्न की तरह उसको देख रहे हो खा खा के, लर्निंग मोड में आप उसको देखिए और उसके बाद आप उसको दोबारा से रीडू कीजिए, अग्रेसिवली सॉल्व कीजिए आप उसको दोबारा से। उसके बाद आप बाकी बचे साल के पीवाईक्यूज को आप यहां से फिर सॉल्व करेंगे। हम आपको यहाँ पे डेमो दिखा रहे हैं, इसका इमेज हमने Telegram पे भी दिया था। One of the finest update जो हमको अभी तक मिला है बच्चों से। बच्चे हमारे 3000 पीवाईक्यूज का जो Priority A B C में हमने सेग्रीगेट करके आपको दिया था, अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो इसका हम लिंक नीचे डाल देंगे गूगल ड्राइव का, डाउनलोड कर लेना। किस प्रकार से बच्चे ने उसको प्रिंट मार के किताब बनाया हमारी उस पीडीएफ को, और उसके ऊपर किस तरीके से वो एक एक सवाल को सॉल्व कर रहा है। आपको एक अच्छा कॉन्फिडेंस महसूस होता है, आपका टाइम वेस्ट नहीं होता है, आप टाइमर लगा के सॉल्व करते हैं, आपको डिस्ट्रैक्शन नहीं होता है, आपका स्क्रीन टाइम कम होता है जब आप इस प्रकार से सॉल्व कर रहे होते हैं। और बच्चे ने इस पूरे क्वेश्चन से जो जो चीजें सीखी है उसको उसने बच्चे ने यहाँ पे देखिए लिखा है, येलो जो हमने यहाँ पे सर्कल करा हुआ है। एक और एग्जांपल दिखाते हैं किस प्रकार से बच्चा जो है प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है, हमारे ही कॉन्सेप्ट वाले वीडियो से अपने शॉर्ट नोट्स भी बना रहा है और सॉल्व करने के बाद किस प्रकार से वो यहाँ पे बॉक्स वे में उसको डाल रहा है, जिस पे डाउट आता है उसका यहां से वो डिस्कशन को देख लेता है। प्रॉपर डिस्कशन है, आपका कॉन्सेप्ट को क्लियर करने वाला डिस्कशन है, टाइम वेस्ट नहीं बेटा यहाँ पे, ठीक है। तो करो अगर आपको सच में है ना सौ में सौ भी लाना है फिजिक्स में तो। और कुछ बच्चे होते हैं जो कि प्रॉपर एक ए फोर शीट या फिर अपने नोटबुक में एक एक सवाल को किस तरीके से सॉल्व कर रहे हैं ताकि उनको फिर बाद में रिवाइज करने में और हेल्प होता है। तो आपको डिसाइड करना है कि आप किस प्रकार से उसको सॉल्विंग कर रहे हैं, राइट। लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लगता है उसको लिखिए, ठीक है। 90 डेज प्लानर, अंत तक बने रहिएगा, हम आपको अंत में दिखा देंगे इसको भी। प्रॉपर स्ट्रक्चर है भैया एकदम, ठीक है। टेस्ट सर कब देना चाहिए, कितना टेस्ट दूं, क्या सर हम पीवाईक्यूज को एज ए मॉक टेस्ट दे सकते हैं? सबसे पहली बात भैया, इतना हाइप करना बंद कर दीजिए, राइट। टेस्ट अगर आपका सिलेबस मान लीजिए कि भैया 40-50% ही हुआ है, 60% ही हुआ है, तो आप अगर मिड दिसंबर से भी मॉक टेस्ट दोगे ना तब भी आपका काम बनेगा। क्यों नहीं आप समझते हो कि मॉक टेस्ट का सिंपल सा पर्पस होता है टाइम मैनेजमेंट को सीखना। आप कम टाइम में कितना सवाल को प्रेशर में सॉल्व कर पा रहे हो उसको देखना, अपने सिली मिस्टेक्स को पहचानना। तो ये काम आप मिड दिसंबर के बाद भी कर सकते हैं। तो प्रेशर में नहीं आना है कि सर हम तो अभी तक नहीं शुरू किए हैं। देना है, हम ये नहीं करें कि देना ही नहीं है, देना है, ऑफकोर्स देना है, लेकिन इसको लेके पागल नहीं होना जाना है कि सर वो हमारा दोस्त हो, सर वो 50 मॉक टेस्ट दे दिया है। 10 से 15 मॉक टेस्ट भी दोगे वो आपके लिए काफी है। क्या सर हम पीवाईक्यूज को एज अ मॉक टेस्ट दे सकते हैं? बिल्कुल दे सकते हैं, बशर्ते आपने उसके क्वेश्चंस को पहले ही कभी सॉल्व नहीं किया हो। अदरवाइज मॉक टेस्ट में आएगा, आपको उसका आंसर पता होगा, आप टिक मार देंगे तो वो आपको एक फॉल्स कॉन्फिडेंस देगा।
ठीक बात है सर, बढ़िया है सर, बहुत ही बढ़िया है। Managing three subjects every day. बहुत से बच्चों को सवाल होता है कि सर हम तीन सब्जेक्ट है ना पर डे मैनेज नहीं कर पा रहे, उसके चक्कर में वो एंग्जाइटी में आ जाते हैं। भैया कहीं नहीं लिखा है कि आपको तीनों सब्जेक्ट में ना अव्वल होना है। पहले तो अपना टारगेट सेट कर लो। अगर आपका टारगेट 280 मार्क्स है तब तो हमको समझ में आता है, लेकिन आपका अगर टारगेट 180 मार्क्स है, 220 मार्क्स है, तो तीन सब्जेक्ट में महारत हासिल करने का कोई भी जरूरत नहीं है। दो सब्जेक्ट के ऊपर अपना एक्सट्रीम कमांड बनाइए, तीसरे को आप एवरेज लेके भी चलेंगे, आपका काम निकल जाएगा। ठीक बात है। तो इतना टेंशन नहीं लेना है कि भैया हमसे नहीं हो पा रहा है क्या। It is good but it is not must. ठीक है सर। अच्छा, should I solve questions daily, right? ये भी बच्चों के मन में सवाल आता है। तो यहाँ पे भैया दो केस है। केस ए जहां पे हमने नो लिखा है, मान लीजिए कि एक बहुत हाई वेटेड चैप्टर है Electrostatics, तो आपने उसको आज पढ़ना शुरू किया, ठीक बात है सर। तो भैया अगर तुम उसे आज, अगर तुम उसकी थ्योरी को आज कर रहे हो तो आप उसको आज खत्म करें अच्छे से, छह घंटे सात घंटे लगा के, कल आप उसकी प्रॉब्लम सॉल्विंग फिर शुरू करो। तो ऐसा नहीं है कि हर दिन सॉल्व ही कर रहे हो। कोई अगर कोई इंपॉर्टेंट चैप्टर को आप कवर कर रहे हो तो पहले उसको कवर कर लो और उसके अगले दिन से आप उसकी सॉल्विंग लगाना शुरू कर सकते हो। एंड केस बी, अगर आपका सब कुछ ऑलमोस्ट हो रखा है तब तो आपको यकीनन हर दिन प्रॉब्लम सॉल्विंग करना चाहिए। Problem solving is just like रियाज, है ना। डेली रियाज करोगे तो आपका कॉन्फिडेंस बना रहेगा। How many revisions before final exam? अगर हम जान अटेम्प्ट की भी बात करें, आपको लगेगा कि सर इतना कैसे पॉसिबल है। पॉसिबल है, बच्चे करते हैं, आपको भी करना पड़ेगा। तीन से पांच रिविजन मिनिमम, हमने यहाँ पे तीन लगाया है, मैक्सिमम पांच। आपको अगर अभी भी नहीं समझ में आ रहा है तो जनवरी अटेम्प्ट के बाद आपको मेरी बात समझ में आ जाएगी कि सर सही कह रहे थे कि भैया जितना ज्यादा रिवीजन करेंगे उतना बढ़िया। और रिवीजन का मतलब ये नहीं है कि तीन हजार सवाल को दोबारा से लगा रहे हैं। रिवीजन का मतलब है कि भैया रिकॉलिंग मेथड से अपने सारे फॉर्मुलेस को, कॉन्सेप्ट को एक बार रिकॉल कर रहे हो एंड कुछ सेलेक्टेड प्रॉब्लम्स को आप दोबारा से रीडू कर रहे हो, उसको कहते हैं हम लोग यहाँ पे रिवीजन। ठीक बात है सर। ग्यारहवां पॉइंट, क्या सर हमें कोई टाइम टेबल स्ट्रिक्ट फॉलो करना चाहिए? टाइम टेबल यहाँ पे आपको मोटा मोटी होता है, रफ आइडिया होता है। हम आपको फिर से कह रहे हैं, हमने पहले भी वीडियो में बोला था, राइट, ग्यारह से लेके साढ़े ग्यारह तक हम ये करेंगे, साढ़े ग्यारह से लेके बारह बजे तक हम ये करेंगे, बारह से साढ़े बारह हम ये करेंगे। इस प्रकार का स्टूपिड टाइम टेबल फॉलो करने का, बनाने का जरूरत नहीं है। आपको एक रफ आइडिया होना चाहिए कि हम सात घंटे की नींद लेंगे। आप लेट नाइट पढ़ने वाले हैं कि आप अर्ली मॉर्निंग वाले बच्चे हैं, वो डिसाइड कर लो। और उठने के बाद या फिर सोने से पहले ये डिसाइड कर लो कि आप अगले दिन मोटा मोटी क्या क्या चीजों को कवर करने वाले हैं, दैट्स इट. और अगले दिन उसको कवर करो। ठीक बात है सर। अच्छा sir, how to reduce exam stress, one of the most frequently asked questions by aspirants.
सिंपल सा है, बिजी रहिए, नेगेटिविटी से दूर रहिए, पॉजिटिव रहिए, सेल्फ बिलीव रखिए। और ये दो लाइन हमने कहीं पे सुना था, हम आपको यहाँ पे दोबारा से इसको चिपका रहे हैं, ना हो हार का फिक्र और ना ही हो जीत का जिक्र। मतलब है कि भैया आपको ना तो हारने का टेंशन होना चाहिए, और अगर जीत गए तो भैया उसका दस लोग वाहवाही करे, उसकी भी आपको एक्सपेक्टेशन नहीं होनी चाहिए कि भैया अगर हम ऐसा ले आएंगे तो फलाना इंस्टीट्यूट मेरा बड़ा सा पोस्टर चिपकाएगा। वो सब चीज़ों में पढ़ने का ज़रूरत नहीं होना चाहिए, है ना, राइट। तब आप टेंशन फ्री रहोगे, तब आप स्ट्रेस फ्री रहोगे। जितना हो सकता है अपने आप को काम में बिजी रहो। सिंपल सी बात है ना, स्ट्रेस लेने के लिए भी आपको टाइम चाहिए और आपको सोचना चाहिए कि नब्बे दिन बचे हैं तो आपके पास टाइम है कहाँ बाबा, टाइम नहीं है आपके पास, राइट। अगर हम आपको यहाँ पे नब्बे दिन के हिसाब से एक प्लानर दिखाए तो ध्यान से देखिएगा, इसमें सिर्फ प्लानर ही नहीं है और भी बहुत कुछ है। 90 डेज के हिसाब से, क्योंकि दिन बहुत ज्यादा नहीं है, हमने इस बार इसको Priority A B C में ही सेग्रीगेट कर दिया है। एंड इसी Priority A B C के ऑर्डर में हमने आपको वो पीवाईक्यूज वाला पीडीएफ भी दिया था, उसका लिंक हमने इस पीडीएफ में भी चिपकाया है। इस पे क्लिक मारोगे तो भैया आपको वो पीडीएफ खुल जाएगा। ठीक बात है। यहां पे आपको चैप्टर वाइज है, यहां पे हमने आपको रेकमेंड कर दिया है जो बच्चे अभी शुरू कर रहे हैं हमको फॉलो करना, वॉच 2020 एंड 22 इन लर्निंग मोड, और फिर 21 23 24 को आप सॉल्व करो। कितना दिन का टारगेट है वो भी हमने यहाँ पे लिख दिया है। बोलने के लिए 90 दिन है, इसका मतलब ये नहीं कि 90 दिन तक सिर्फ पढ़ते ही जा रहे हो। 50 दिन में आपको Priority A और बी का हमने टारगेट दिया है, अच्छे से प्रॉपर सब कुछ खत्म करने का। उसके बाद इसमें से सी में से आपको जहां जहां कंफर्टेबल है उसको भी चुन लो। उसके बाद आपके पास रिवाइज करने का दो रिवीजन का आपके पास कम से कम मिनिमम टाइम बचना चाहिए। उसी के हिसाब से हमने आपको यहाँ पे प्लानर बना के दिया है। जो बच्चे फोर मंथ को फॉलो कर रहे हैं आप उसको चुपचाप से फॉलो करते रहिएगा, बार बार इधर से उधर जंप नहीं मारने का। ठीक बात है सर। सपोज, और ये सारे के सारे लिंक आपको क्लिकेबल है। मान लीजिए कि आपने Current Electricity पे यहाँ पे क्लिक मारा है तो भैया Current Electricity का प्लेलिस्ट यहाँ पे खुल जाएगा, कॉन्सेप्ट वीडियोस है, उसके बाद आपको लाइन से PYQs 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 and last में हमारा सुपर सुपर सॉलिड, जिस बच्चे की आकांक्षाएं होती है कि भैया हमको और अच्छा सवाल सॉल्व करना है तो ये हमारा येलो थंबनेल वाला रैंक बूस्टर सीरीज के सवाल को सॉल्व कर लेना, आपकी आत्मा को शांति और मिल जाएगी। बढ़िया है सर। नेक्स्ट पेज में हमने यहाँ पे एक्सपेरिमेंट्स के नाम चिपका दिए हैं, कहां से कंप्लीट करना है तो क्लिक बटन पे क्लिक करना और आपको वो प्लेलिस्ट खुल जाएगा एक्सपेरिमेंट वाला, वहां से आप कवर कर लेना, उसके अंदर जितना होगा वो सारे को ही कवर कर लेना। तीसरे पेज में हमने आपका सिलेबस भी दोबारा से चिपका दिया है ताकि आपके पास सब कुछ इकट्ठा रहे। एंड प्लीज सभी को प्रिंट मार के ना अपने ऊपर दीवार पे चिपका दो, बार बार फिर पूछना नहीं पड़ना चाहिए आपको यहां वहां दस जगह जाके कि भैया ये है कि नहीं है सिलेबस में।
ठीक बात है, इतना मेहनत करते हैं आपके लिए, लाइक बटन को ठोक देना एक बार के लिए, ठीक है। पढ़ लो, नहीं समझ रहे हो फिर जनवरी के बाद हमको आएगा ईमेल्स गिल्ट वाला, सर आप सही बोल रहे थे, है ना, सर आपके बारे में बहुत लेट पता चला, है ना, ओ I wish I would have known earlier. अभी अगर आप नए हो चैनल पे, अगर आपने लकली अगर आपने इस वीडियो को क्लिक कर दिया है तो आपको नहीं आइडिया है कि यहाँ से आप कितना कुछ कवर कर सकते हैं, तो करो। Take care, wish you all the very best and bye bye.